I P L दो हज़ार बाईस का सोलहवां मुकाबला मुंबई के ब्रेबॉर्न स्टेडियम में खेला गया, जहां दो इनफॉर्म टीमें गुजरात टाइटंस और पंजाब किंग्स आमने सामने थी और दोनों टीमों ने इतनी ज़बरदस्त फाइट दिखाई है कि ये मुकाबला इस सीज़न का सबसे यादगार मुकाबला बन चुका है, क्योंकि इस मैच का फैसला आखिरी ओवर की आखिरी गेंद पर जाकर हुआ, जिसके बाद गुजरात के खेमे में तो खुशी की लहर दौड़ पड़ी, लेकिन पंजाब का डग आउट बिल्कुल ही मायूस हो गया था। तो आइए इस वीडियो में आपको बताते हैं क्या रही मैच की पूरी हाइलाइट्स और कैसे राहुल तेवतिया के जादू से जीता गुजरात टाइटंस। पंजाब के खिलाफ गुजरात के कप्तान हार्दिक पांड्या ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी चुनी। इसके बाद शिखर और मयंक की जोड़ी ने पारी शुरू की, पर फिर से मयंक अग्रवाल का खराब फॉर्म यहां भी जारी रहा। दूसरे ओवर में टाइटंस के कप्तान हार्दिक ने दूसरे कप्तान का विकेट हासिल करके पंजाब को पहला झटका दे दिया और मयंक मात्र पांच रन बनाकर पवेलियन लौट गए। हालांकि अगले ओवर में धवन और बैरिस्टो ने शमी को दो बाउंड्रीज लगाकर थोड़ा मोमेंटम हासिल करने का प्रयास किया, लेकिन इस सीजन अपना पहला मुकाबला खेल रहे जॉनी बैरिस्टो कोई खास कमाल नहीं कर सके और सिर्फ आठ रनों का योगदान देकर चौथे ओवर में फर्ग्यूसन का शिकार बन गए। पहले छह ओवर में पंजाब किंग्स ने सात के रन रेट से तिरालीस रन बनाए, लेकिन इस दौरान दो विकेट हासिल करने के कारण टाइटंस ने मैच में पकड़ बनाई हुई थी। लेकिन इन फॉर्म लिविंगस्टोन का बल्ला इस मैच में भी अपने रंग में था। दाएं हाथ के विस्फोटक बल्लेबाज ने आठवें ओवर से चार्ज लेना शुरू किया। लिविंगस्टन ने युवा दर्शन नालकंडे के पहले ओवर में ही एक बड़ी हिट लगाई। हालांकि अगले ओवर में राशिद खान को भी एक बड़ा शॉट लगाने के प्रयास में लिविंगस्टन ने लगभग अपना विकेट गंवा ही दिया था, लेकिन बाउंड्री लाइन पर कप्तान हार्दिक पांड्या का पैर कैच लेने के बाद बाउंड्री लाइन से टकरा गया और लिविंगस्टन को चौदह के स्कोर पर ही एक लाइफ लाइन मिल गई, जिसके बाद अगले ही ओवर में विस्फोटक बल्लेबाज ने युवा नालकंडे के ऊपर कड़े प्रहार करके गुजरात के जख्मों पर नमक छिड़कने का काम किया और किंग्स ने इसी के साथ दस ओवर में दो विकेट खोकर छियासी रन बना लिए। दूसरे एंड से शिखर सेट हो चुके थे, लेकिन इससे पहले वो बड़ी पारी खेल पाते दिग्गज लेग स्पिनर राशिद खान ने धवन को पैंतीस रनों के निजी स्कोर पर आउट करके किंग्स को एक बड़ा झटका दिया। धवन के जाने के बाद नए बल्लेबाज जितेश शर्मा बारहवें ओवर में हार्दिक को एक चौका जड़े और इसी ओवर में किंग्स ने भी सौ का आंकड़ा छू लिया। फिर आया तेरहवां ओवर, जिसमें जितेश और लिविंगस्टन ने गेंदबाजी करने आए राहुल तेवतिया की जमकर क्लास लगा दी। लेग स्पिनर तेवतिया के ओवर में युवा जितेश ने दो बैक टू बैक छक्के ठोके और एक चौका जड़ दिया। वहीं ओवर की आखिरी गेंद पर लिविंगस्टन ने भी एक शानदार छक्का लगाकर स्टाइल से अपना अर्धशतक पूरा किया। सिर्फ इक्कीस गेंदों में लिविंगस्टन ने पचास लगा दी। तेरहवें ओवर में पंजाब किंग्स ने चौबीस रन जोड़े और ऐसा लगने लगा जैसे पंजाब यहां से गेम को कंट्रोल करेगा, लेकिन इसके बाद जो हुआ वो पंजाब के फैंस ने उम्मीद नहीं की होगी। पहले दो ओवर में लगातार मार खाने के बाद युवा दर्शन नालकंडे ने चौदहवें ओवर में पहले जितेश और अगली गेंद पर ओडियन स्मिथ को पवेलियन भेजकर पूरा खेल ही बदल के रख दिया। एक सौ पच्चीस के स्कोर पर ही आधी पंजाब की टीम पवेलियन लौट चुकी थी। हालांकि लिविंगस्टन डटे हुए थे और उनके बल्ले से रन रुकने का नाम नहीं ले रहा था। वहीं नए बैटर शाहरुख खान ने भी आते ही पंद्रहवें ओवर में mohammed shami को दो बैक टू बैक छक्के जड़कर अपने इरादे साफ कर दिए थे। वहीं इसी ओवर में लिविंगस्टन ने भी एक चौका लगाकर पंजाब को एक सौ पचास के पार पहुंचा दिया। लेकिन फिर से मैच ने नया मोड़ लिया और इस बार गुजरात के लिए ये काम किया राशिद खान ने। सोलहवें ओवर में स्टार लेग ने पहले लिविंगस्टन के सत्ताईस गेंदों में चौंसठ रनों की शानदार पारी का अंत किया। वहीं इसी ओवर में शाहरुख को भी अपना शिकार बनाकर पंजाब किंग्स को बैकफुट पर ढकेल दिया। सोलह ओवर में एक सौ पचपन रनों पर ही सात बल्लेबाज पवेलियन की राह देख चुके थे। ऐसे में उनके लिए अब मुश्किल बढ़ चुकी थी। रबाडा और वैभव अरोड़ा भी एक एक करके चलते बने और एक सौ बासठ के स्कोर पर ही किंग्स के नौ विकेट ढेर हो चुके थे। यहां से गुजरात के फैंस को भी यही लगा था कि बीस ओवर के पहले ही पंजाब का खेल खत्म हो जाएगा, लेकिन राहुल चाहर और अर्शदीप सिंह अंत तक लड़ते रहे। इन दोनों बल्लेबाजों ने हार नहीं मानी और सिर्फ तेरह गेंदों में ही सत्ताईस रनों की नाबाद साझेदारी करके किंग्स को एक सौ बासठ से एक सौ नवासी के बड़े स्कोर तक पहुंचाने में अपनी अहम भूमिका निभाई। चाहर ने सिर्फ चौदह गेंदों में दो चौके और एक बड़ी हिट की मदद से बाईस महत्वपूर्ण रन बनाए। वहीं अर्शदीप भी पांच गेंदों में दस रन बनाकर नाबाद रहे। एक सौ नब्बे जैसे बड़े लक्ष्य का पीछा करने उतरे गुजरात टाइटंस को धमाकेदार शुरुआत मिली। इनफॉर्म शुभमन गिल ने पहले ओवर से ही ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए वैभव अरोड़ा को दो चौके समेत कुल दस रन जड़े। वहीं इसके बाद अगले ओवर में अर्शदीप को तीन चौके लगाए, जिसके बाद गुजरात की गाड़ी शुरू से ही एक्सप्रेस ट्रेन की तरह भागनी शुरू हो गई थी। पहले तीन ओवर में टाइटंस ने इकतीस रन बना लिए थे, लेकिन चौथे ओवर में एक्सपीरियंस्ड कगिसो रबाडा ने मैथ्यू वेड को सस्ते में निपटाकर रन गति पर ब्रेक लगानी चाहिए। पर पहला विकेट जाने के बावजूद गुजरात के बल्लेबाज तेजी से रन बनाते गए। अपना I P L debut कर रहे युवा sai sudharsan ने आते ही एक आकर्षक शॉट के साथ स्टाइल से खाता खोला और फिर गिल के साथ मिलकर शानदार पार्टनरशिप करते हुए पहले छह ओवर में ही टाइटंस को पचास के पार पहुंचा दिया। बाएं हाथ के सुदर्शन ने इसके बाद राहुल चहर का स्वागत भी छक्के के साथ किया और फिर आठवें ओवर में शुभमन ने चार्ज लेते हुए ओडियन स्मिथ को छक्का जड़ा, लेकिन अगली गेंद पर स्मिथ से गिल का एक कैच छूट गया था और इसका फायदा उठाते हुए उन्होंने अगले ओवर में उनतीस गेंदों में एक यादगार अर्धशतक पूरा कर लिया। इसी बीच दोनों खिलाड़ियों के बीच पचास रनों की साझेदारी भी पूरी हो गई और पहले दस ओवर में गुजरात ने सिर्फ एक विकेट खोकर चौरानवे रन बना लिए। अगले साठ गेंदों में टाइटंस को छियानवे रनों की दरकार थी और फिर ग्यारहवें ओवर में गिल ने राहुल चहर को चौका लगाकर गुजरात को सौ के पार पहुंचा दिया। लगभग हर ओवर में शुभमन ने एक आध बाउंड्री ढूंढ ले रहे थे, जिसके कारण गुजरात की टीम मैच में फ्रंट फुट पर दिखाई दे रही थी। तेरहवें ओवर में टाइटंस ने एक विकेट खोकर एक सौ उन्नीस रन बना लिए थे। गिल अस्सी के और सुदर्शन तीस रन बनाकर बिल्कुल सेट हो चुके थे और टाइटंस को अब बयालीस गेंदों में सिर्फ इकहत्तर रनों की जरूरत थी। यहां से पंजाब के हाथ से मैच काफी दूर होता जा रहा था। चौदहवें ओवर में आए रबाडा भी इन दोनों की पार्टनरशिप तोड़ने में नाकाम रहे। इसी बीच सुदर्शन और शुभमन ने छाछठ गेंदों में शतकीय साझेदारी कर डाली, लेकिन अंततः किंग्स को वो ब्रेक थ्रू राहुल चहर ने दिलाई। पंद्रहवें ओवर की चौथी गेंद पर राहुल चहर ने sai sudharsan की पैंतीस रनों की शानदार पारी का अंत कर दिया और पंद्रहवें ओवर में सिर्फ छह रन देकर मुकाबला रोचक बनाने का प्रयास किया। आखिरी पांच ओवर में गुजरात टाइटंस को जीतने के लिए अभी भी छप्पन रन चाहिए थे, जिसके बाद सोलहवें ओवर में अर्शदीप ने भी काफी किफायती गेंदबाजी करते हुए केवल छह रन दिए और अब मामला काफी रोमांचक हो चुका था, क्योंकि अगले चौबीस गेंदों में गुजरात टाइटंस को जीतने के लिए पचास रन बनाने थे और हार्दिक पांड्या के साथ well set Shubman Gill crease पर मौजूद थे। सत्रहवां ओवर का जिम्मा राहुल चहर को दिया गया, लेकिन उनके इस ओवर में हार्दिक पांड्या ने दो लगातार चौके जड़कर उन्हें दबाव में डालने की कोशिश की। चाहर के ओवर में तेरह रन आ गए और अब तीन ओवर में जीतने के लिए सैंतीस रनों की दरकार रह गई, लेकिन यहां अर्शदीप ने शानदार गेंदबाजी कराते हुए सिर्फ पांच रन दिए और मैच एक कदम से पंजाब की तरफ मुड़ गया था। सेकेंड लास्ट ओवर में हार्दिक ने भले ही रबाडा को दो चौके लगाए, लेकिन इस गेंदबाज ने वेल सेट शुभमन को आउट करके मैच पंजाब की तरफ मोड़ दिया था। खेल आखिरी छह गेंदों में चला गया था, जहां गुजरात को जीतने के लिए अभी भी उन्नीस रन बनाने थे। पंजाब के लिए आखिरी ओवर ओडियन स्मिथ डाल रहे थे और हार्दिक पांड्या ओवर की पहली गेंद पर सत्ताईस रन के निजी स्कोर पर रन आउट हो गए। अब पांच गेंदों में अठारह रनों की दरकार थी, जिसके बाद दूसरी गेंद पर नए बल्लेबाज राहुल तेवतिया ने एक सिंगल निकाला और फिर तीसरी गेंद पर किलर मिलर ने शानदार चौका लगाकर गुजरात की उम्मीदें बनाए रखे, लेकिन अभी भी उन्हें तीन गेंदों में तेरह रन चाहिए थे। पर अगली गेंद पर मिलर के बल्ले से सिंगल ही आया, जिसके बाद अब टाइटंस को जीतने के लिए राहुल तेवतिया के बल्ले से हर हाल में दो बड़ी हिट्स चाहिए थी और हरियाणा के इस स्टार बल्लेबाज ने एक बार फिर पंजाब के खिलाफ एक ऐसा करिश्मा कर दिया जिसका दर्द स्मिथ और पंजाब के फैंस शायद ही भूल पाएंगे। तेवतिया ने अगले दो गेंदों में दो बड़े शॉट लगाए और आखिरी गेंद पर अपनी टीम गुजरात टाइटंस को छह विकेट से एक यादगार जीत दिला दी। तो दोस्तों, आप गुजरात टाइटंस के इस करिश्माई जीत को दस में से कितने अंक देना चाहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel cricket in India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।